लगनाव में मार्चंद्रका देवी मंदिर के कल से कपाट खोले जाएंगे यहां पर लाखों आदमी भीड लगती है लेकिन जब से कोबिड-19 की महामारी आई है उसके बाद मंदिरों के कपाट यहां बंद कर दिये गए बारी संख्या में दर्शन करने वालों की भीड लगेगी साथ ही मंदिर के अंदर माक्स लगा कर आने पर ही प्रवेश मिलेगा पूरे मंदिर को सेनिटाइज कराया गया है सोशल डिस्टन्सिंग को लेकर मंदिर की मेला कमेटी ने बेहद ख्याल रखा है दो मीटर पर गोले बनाए गया है उसके बाद मैं आपको बता दूँ क्योंकि यहां पर लाखो आदमियों की भीड लगती थी इसको देखते हुए मंदिर कमेटी ने बड़ा निर्ने लिया है क्योंकि बिना माक्स लगाए आपको इंटी अंदर नहीं दी जाएगी और साब तोर से यह मैं बता दूँ आपको कि यह गेट है और यहां पर कल से जो है लोगों का ताता लगना सुरू हो जाएगा तो साब तोर से आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो मेला कमेटी है उन्होंने इंतिजाम किये है सोसल डिस्टेंसिंग का बेहद यहां पर ख्याल लखा गया है हमारे साथ में बात करने की यहां के पुजारी जी है पुजारी जी किस तरीके से कल मंदिर के कपाट खोले जाएंगे और क्या कुछ विवस्था है आप लोगों की तरफ से की गई है जो सरकार के दिसा निदेश है उसके हिसाब से कल कपाट खोले जाएंगे सुबह पांत बुजे कपाट खोले जाएंगे उसके बाद सोसल डिस्टेंसिंग की का पूरा ख्याल रखा जाएगा और माक्स यह आप लगा के आएंगे अनिवारी रहेगा कितने आदमी दर्शन करने के लिए आते थे और अब क्या लगता है आपको अब जितने पहले आते थे उतने तो नहीं आएंगे पर पांच आदमी एक बार में दर्शन करेंगे इससे जादा नहीं होंगे और माक्स आनिवारी होगा अच्छा तो पंडी जी का यहां पर साफ तोर से कहना है कि पांच आदमी एक बार में दर्शन कर पाएंगे हलां कि जो कपाठ है करें करेंगे सोसल डिस्टेंसिंग का भी बेहद मंदिर में खयाल लखा गया क्योंकि मैं आपको बता दूँ कि लाखो आदमी की जो भीड थी वो मा चंदका देवी का जो मंदिर हैं यहाँ पर लगती थी और मेले का भी जो है यहाँ पर पूरा आयोजन होता था लेकिन अब जो दुकाने म लेकर की मिला कमेटी नेर्ने ले रहे है कि किस तरह के दुकाने खोली जाएंगी क्योंकि भीड बिल्कुल ना लगता है जिस तरह से करोना वाइरस पूरे देश की महामारी के साथ में उत्तर पर देश में भी तेजी से पैर फसार रहा है इसको लेकर के कहीं ने कहीं बड़